अगर आप भी अनीद्र की समस्या से परिसान हैं रात कुन नीद आपको अच्छे से नहीं आती है थकान हमेशा आपको महसूस होता रहता है, आपकी हड्या कमजोर पड़ गई है, आपके सरी में केल्शियम की कमी हो गई है, या आप हार्ट के परेसेंट है, हाई बलड परेसर की समस्या है आपको सूगर लेवल की समस्या थे 错ती नहीं हिसका बताने वाली हूँ जिसका परियोग करके, friends, आप अपने इन सभी समस्याओं से छुटकाराऄ पा सकते हैं, क्योंकि अभी जो है, आपको कमर में, जोडों में, दर्ध की समस्या है, आम बात बन गई है, सबसे पहले तो जान लिजी sistem का काम को हेंडन नहीं कर पाइंगे और आगर आपके सरी में कल्सियम के कमी के साथ साथ आइजन की कमी हो जाए बिटामिस की कमी हो जाए या और भी पुसक तत्व की कमी हो जाए प्रोटीन की कमी हो जाए तो आपकी सरीर जो है बहुत ही कमजोर होने लगेगी और आपके सरीर में अनेक हो तरह की बीमार्या उत्पन होने लगेगी अगर कह钱 та कटिया में प्रोबली में हुगी तो क्या क्या प्रोबलें मेंगों लेकिन सरी में आपको फून की कमी हो जाएगी आरंड की वज़ांगे तो ढुत की वजय को तो तो आपको इस बीदियो में जो मैं नुस्खा बताने वाली हो बहुत ही इफेक्टिव है और आपके इस सभी समस्याओं से छुटकारा दिलाएगी क्योंकि आपके सरी में सभी पोशक तत्तों की कमी को पूरी करेगी कैलिसेम की कमी को पूरी करेगी आयरन की कमी को पूरी करेगी जो भी आपके सरी के लिए जरूरी पोशक तत्तों होते हैं उन सभी क कमी को पूरी करेंगे जिसके वज़े से आपको हार्ट अटेक आने के चांसे नहीं रहेंगे हाई ब्लड प्रेसर में आपको फैदा मिलेगा अनिद्रा की समस्या दूर हो जाएगी कम जोड़ी थकान सब ठीक हो जाएगा और जोड़ों की दर्थ घुटनों की दर्थी समस्या के लिए तो राम बाणी लाजी माना जाता है तो यह वीडियो बहुत ही इंफर्मेटी और इश्फुल होने वाली है तो प्लीज वीडियो को थोड़ा भी स्किप नहीं कीजिएगा वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप से एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीड सबसे पहले तो जिस नुसके के बारे मैं बात कर रही थी उसके लिए हमें परियोग करना है मखाना फ्रेंट्स मखाना जो है हमारे सहत के लिए बहुत ज़्यादा फायदे मंद होता है अगर आप इसे सुबा खाली पेट बेली खाते हैं तो इससे आपके सरीके अनेकों तर सरी में कैलसियम की कमी को पूरा करता है मैंग्निसियम कार्प्स प्रोटीं की कमी को तुरंद पूरा करता है जिस से आपको तुरंद इनर्जी मिलती है और यह माखाना जो हैं बिल्कुल गल्टेन फी होता है। सुभा माखाने खाने श्योच्ह्हाणा से सरीर में कोलिस्टॉल फैट आर सोडियम की मातरा कंट्रोल में रहती है। क्योंकि अगर आधके सरी में कोलिस्टॉल आधि की मातरा बढ़ने लगती है, तो आपको हार्ट अटेक आने के चांसे बढ़ जाते हैं आपका हाई बिलड प्रेसर की जो समस्या भी बढ़ने लगती है इसके अलाव आपका रख संचा अच्छे तरीके से नहीं हो पाता है जिससे आपके नसों में ब्लॉक के जाने की संबाना होती है और इस वज़े से आपका वजन भी खतम होगा और यह जो है मखाना अगर आप इस तरीके से स्यावन करते हैं तो इस आपकी हड्या मजबूत बनेगी जिससे आपको घूटनों में जोड़ों की समय से बिल्गूनी ठीक होने लागेगी और इसके अलावा अगर आप इसे मखाने को रोश्ट कर प्लोड में सुगर की मैतरा को अब चांट्रोल में रहता है जिससे आफके बीमार नहीं पढ़ते हैं और रोब्वege पाहते परिसान है तो सुबह में खाने को अपने ब्रेक फास में सामिल कीजी या सुबह खाली पेट आप जो है मखाने का परियोग कीजिए इससे आपको काफी फैदा मिलेगा आपकी जो बीपी की समस्या हो बिल्कुल ही ठीक रहेगी कांट्रोल में रहेगी अगर आपको हाई व्रा आप और डेल्त सारे फादे होते हैं में लेकिन क्न trenches अगर आपको कमजोरी थाकान की समस्या तो कि आपको अर अब और 2 चाहुर लेंगी कि अंगर और 10 एक ग्लाषद लीजिए और इसमें आप 5-7 मेंखाना को डालकर इसे वह Wow कीजी अच्छे तरिके उबाली ये मखहने रात को सोने से पहले तो इसे जो आपकी अनिद्रा की समzentया है जैसे की आप रात को अच्छे तरीके से सोने ही पातें आपको निन नहीं आती तो इस अनीदरे की समस्या से आपको चुटकारा मिली गा या कमजोरी थाकान की जो नुस्या होती है आप बहुत ही जधा थाकान फिपिल करते हूँ कोई भी काम के बाद या आपके जोल स्सक्द्दों के दरद जोल समस्या है तो अगर तो अगर आप अनिद्रा की समस्या से चुटकरापना चाहते हैं या कमजोडी थकान की समस्या से चुटकरापना चाहते हैं तो आप इसे रात को सोने से पहले दूद के साथ इसका प्रयोग किजी तो आप इसका मखाने का जो प्रयोग है इसे उबाल कर भी कर सकते हैं या आप मखाने को घी में रोष्ट कर लिजिए और इसका पाउडर बना लेजिए और फिर आपको डेली रात को सोने से पहले एक गलस दूद में एक चमच मखाने का पाउडर को मिक्स करके और आपको इस दूद को सोने से पहले पी लेना है अगर आप इस तरीके जे डेली परयोग करत और फिर आप इसे एक मुठ्धी लिजिए कम से कम उसमें साथ से आठ मखाने होने चाहिए फिर आप इसको अच्छे तरीफे से चबाचा खा लिजिए एक गलास गरम पानी पी लिजिए या चाहें तो आप गलास दूद भी पी सकते हैं अगर आपको दूद जो है सुबा में को दूद नहीं पासता हो तभी पी पीजिए गाशनी का परेम तो इस तरीके से आप माखाने का प्रयूग करेंगे तो आप के सरी के बहुत सारे दरों बिल्कुल नित दूर हो जाएंगे जो कि मैंने वीडियों बताए है और अब अभी जो है ठंड कम उसम चलरह तो आप इ करना थंडी ओके मौसम में जोडों में और कमर में दर्थ की समस्या जो है बहुत ही ज्यादा देखने में आती है तो इसलिए अगर आप थंड के मौसम में इस सीजर में मखाने का सेवन करते हैं दूद के साथ रात को सोने से पहले तो आपको बहुत सारे हेल्थ मेनिफिट हों तो आप इस नुसके को जरूर ट्राइ कीजेगा आपको 100% फायदा मिलेगा आप इसे डेली कंटिन्यू कर सकते हैं इसका कोई साइड इफिक्ट नहीं है इसके बदले आपको बहुत ही फायदे ही देखने को मिलेंगे तो आप जरूर ट्राइ कीजेगा फ्रेंड्स आपको आपको वीडियो काफी हेलफुल लगी होगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजेगा जड़ा सेर कीजेगा और ऐसे ही और भी अच्छी अच्छी इंफर्मेटिव वीडियो जब घरेली नुसके की वीडियोच पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आ झाल